नमस्कार यात्रियों को तमाम तरहा की सुविधा और बहतर रेल व्यवस्था देने के लिहाद से भारतिय रेलवे आए दिन नए नए प्रयास करता है इसी को लेकर भारतिय रेलवे देश में पहली फाइव स्टार होटेल की सौगात अपने यात्रियों को देने वाली है दरसल गुजरात के गांधी नगर रेलवे स्टेशन में फाइव स्टार होटेल पूरी तरह से बन कर तयार हो गया है यानि कि रेलवे की पट्रियों के उपर अब आपको 5-7 होटेल की भी सुविधा मिलेगी स्टेशन के उपर बनने वाले इस होटेल में यात्रियों के लिए शांदार सुविधाई होंगी रेलवे बोर्ड के चेर्मेन वी के यादव ने कहा ये कनूठा मॉडल है इसका डिजाइन इस तरह से बनाए गया है कि नीचे की पट्रियों पर ट्रेनों से होने वाली कमपन और शोर होटेल में यात्रियों को महसूस नहीं होगा वैसे दुनिया भर में आपको रेलवे ट्राक के उपर कई होटेल सराम से दिख जाएंगे लेकिन भारत में ये पहला प्रियोग होगा यानि कि गांधी नगर ऐसा पहला स्टेशन होगा जहां पट्रियों के उपर फाइव स्टार होटेल चलेगा वैसे आपको बता दें गांधी नगर रेलवे स्टेशन पहले ही तमाम सुकसुविधाओं से लेस है ऐसे में फाइव स्टार होटेल का बनना इस रेलवे स्टेशन पर चार चान लगा रहा है रिपोर्ट्स के मुताबिक फाइव स्टार होटेल लीला ग्रूप आफ होटेल द्वारा चलाय जाएगा इसका निर्मान गांधी नगर रेलवे स्टेशन में रेलवे ट्राक के उपर खंबो पर किया गया है वहाई होटल में पहुँचने के लिए स्टेशन के अंदर से ही एक गेट बनाए गया है ताकि यात्री ट्रेन से उतर कर होटेल तक स्टेशन के अंदर से ही पहुँच सके इस लग्जरी होटेल में कुल 300 कमरे हैं जो की 3400 वर्ग मीटर पर बना है इसे बनाने में 790 करोड रुपए का खर्चा आया है लीला ग्रुप के इस होटेल में 3 टावर बनाए गए हैं जिसके बाद गांधी नगर स्टेशन भी शहर की सबसे उची इमार्वतों में सेख बन गया है वैसे आपको बता दे इस होटेल की नीव 2017 में पियम मोदी ने रखी थी जिनने लेकर अक्सर कहा जाता है कि वो जिस प्रोजेक्ट की नीव रखते हैं उसका उधगाटन भी करते हैं ऐसे में गुजरात सरकार ने गोशना भी कर दी है कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 16 जुलाई को गांधी नगर रेलवे स्टेशन के उपर बने एक पांच सितारा होटेल का उधगाटन करेंगे बता दे पियम मोदी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से होटेल का उधगाटन करेंगे